CPIM नेता राकेश सिंगा पर हुए हमले के विरोध में मंडी में परदर्शन किया गया भारत्य कमिनिस्ट पार्टी माकपा जिला कमेटी ने जेपी कमपनी के खिलाफ जिला मुख्याले में धर्णा परदर्शन किया कारेकरतों ने बताया है कि हमले के विरोध में पुरे प्रदेश में परदर्शन करने का एलान किया गया है और इस मसले पर दिली में CPIM नेता, कॉंग्रिस अध्यक्ष सोनिया गांधी और राष्टरपती से भी मुलाकात करेंगे CPIM के सचीवाले सदस्यों ने बताया है कि JP कंपनी की नौर में जल वीडियोत परियोजना का काम कर रही है जिसमें बड़े पैमाने पर श्रम कानूनों का उलंगन करते हुए मजदूरों का शोष्ण किया जा रहा है जिसके खिलाफ वहां के मजदूरों ने अपने मौलिक अधिकारों का इस्तेमाल करते हुए लोकतांत्रिक तरीकों से हर्ताल की है सचिवालिय सदस्यों ने बता है कि प्रदेश सरकार जेपी कमपनी के साथ मिलकर पूरे की नौर में गयर कानूनी तरीके से धारा 144 लगा रखी है और प्रदेश सरकार तानाशाही पुर्वक तरीके से उस आंदोलन को कुचलने के लिए मजदूरों को बैठके करने से भी रोक रही है सब संकेत यम साथ कहना चाहते हैं अगर सरकार नहीं जुक्ती या कर सरकार नहीं मानती है इसी तर पर भारा अंदोलन ज़आने वाले स्मेले और उकरो CPIM के सच्चीवालिय सदस्यों ने बता है कि कमपनी द्वारा लाए गए किराये के गुंडों वा पुलिस मिलकर मजदूरों को डरा धमका रही है यही नहीं स्थानिय जनता उनके घर, जंकल, जमीन की एक शती होने पर भी नुक्सान होने की भरपाई की मांग करती है कारेकरताओं ने जेपी कमपनी पर आरोप लगाते हुए बता है कि कमपनी के गुंडे स्थानिय जनता को भी डरा धमका रहे हैं और प्रदेश सरकार के साथ मिलकर स्थानिय जनता के आंदोरन को खुचलने की भरपूर कोशिश कर रही है आज दरना प्रदसनिय आपर चल रहा है यह इसलिए है कि आज CPIM के जनरल सेग्रेटरी CITU के नेता साथी राके सिंगा पर JP कंपनी के गुंडों ने आज जानलेवा हामला बोला है जब वे अपनी गाड़ी पर रामपूर से किनौर जा रहे थे उस समय जेपी कंपनी की गाड़ी जो रामपूर के तरफ से आ रही थी वो कामरी सिंगा की गाड़ी पर चिढा दी गई जिसका हम विरोध करते हैं यह चांस की बात है कि बाड़ बाड़ उनकी जान बची है गाड़ी पुरी तरह से डेमेज करिए हम JP कंपनी की स्कूंडा गरदी के खिलाफ आज यह पर दर्शन कर रहे हैं जो दलाल सरकार राज हमारे राजे में बैठी है यह इसकी शैपरे सार कंपनी को उल्टा वहाँ पर 1144 लगा दी गई है 1144 वहां लगा दी गई जहां मजदूर रहते हैं उनका आवास थान है यह बड़ी थेद की बात है हिंदूस्तान के इत्यास में पहली बार है कि घर के अंदर 1144 लगाई है कहां जाएगा मजदूर मजदूर जंगल में जाकर उनको गिर्फतार करें और उनके उपर कानूनी कारेवाई की जाए अन्यताया जो संघर्ष है या पूरे राजे में ये खाली आज यही नहीं हो रहा है इस सांदोर उनको और तेज किया जाएगा अगर उन्होंने हमारे जनुवादी अधिकारों के राम लागे या ऐसा ही आई जाए कैमरा पर्सन यूगल के साथ ब्यूरो रिपोर्ट के चैनल मंडी